madhya Pradesh के रीवा संभाग में पिछले 24 घंटा घंटे से लगातार रुक रुक कर बारिश हो रही है। दिसंबर की शुरुआत के साथ ही जिले में सुबह सीजन का पहला घना कोहरा छाया रहा। रीवा सहित संभाग के दूसरे शहरों सतना, सीधी, सिंगरौली और शहडोल में भी बारिश दर्ज की गई है। सुबह छह बजे से नौ बजे तक विजिबिलिटी सिर्फ साठ मीटर रही। बीती उनतीस नवंबर की रात से ही रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक आरपी जोशी ने बताया कि जिले में अगले दो दिनों तक गरज चमक के साथ रिमझिम बारिश का अनुमान है, यानी एक दिसंबर को विंध्य क्षेत्र के रीवा जिले में भी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। रीवा के साथ सतना में भी भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। रीवा संभाग में अब ठंड का असर भी दिखने लगा है। बारिश और ठंड का खतरनाक कॉम्बिनेशन के बीच मौसम विभाग के अलर्ट ने लोगों की टेंशन बढ़ा दी है। जिले में पिछले 48 घंटे से रुक रुक कर बारिश हो रही है और बारिश के बीच रीवा शहर के रिहायशी इलाकों में पावर कट की समस्या भी देखने को मिली है। शहर के न्यू बस स्टैंड के आसपास के इलाके में रतहरा, शारदापुरम, संजय नगर, नेहरू नगर और यूनिवर्सिटी बाईपास में देर रात बिजली गुल हो गई। अभी भी शहर के अधिकांश हिस्सों में बत्ती गुल है। मौसम वैज्ञानिक आरपी जोशी ने बताया कि बीती रात में पिछले दिनों से पांच डिग्री सेल्सियस पारा लुढ़क कर छब्बीस डिग्री सेल्सियस से 21 डिग्री सेल्सियस हो गया है। बादल छटने के बाद ठंड बढ़ने की भी संभावना जताई जा रही है।